कैसा रहेगा आपके लिए 3 सेतंबर और 4 सेतंबर का दिन संपूर्ण राशी फल के चर्चा करेंगे और ये जो राशी फल बता रही हूं ये राशी फल है नक्षत्रों के आधार पे गोचर देखा जा जाएं तो इनके चर्चा का गोचर हो रहा है इनके 5 गगर के आंदर क्योंकि सिंग राशी राशी में चंद्रमा चलेंगे 3 तारीको और 4 तारीको जाएंगे यह कन्याराशी में तो 56 घर में और चटे घर में आपके चंद्रमा का गुचर हो रहा है शिक्सास संब्थेत कारे कोई मेहत्मुन कारे आप शब्संव को आप चंद्रमा से कर सकते हैं इस समय आपके घर का माहूर को आप आप हलका रखें, घर में किसी भी प्रकार के सकती नहीं रखें, संतान बहा होता है पहुंचवे घर का, इसलिए संतान के साथ परिवार में किसी भी प्रकार के सकती नहीं करें, अपने रिष्टों को समालें, रिष्टों में मदूरता लाएं, क्योंकि रिष्टों में अकर आ अपने वहभाइक पार्टनर पे और अपने लोग पार्टनर के साथ रिष्टों की मजबूती के उपर ध्यान दे पार्टनर आपको काफी सयोग करेगा आपको काफी समर्थन देगा तो अपने जिवन साथी पे विश्वास बनाए रखें शक्रन करें इसके बाद यह चंद्र करेंगे आपके लिए बढ़िया रहेगा तीन तारीख को काफी क्रिटिव रहेंगे से आपको लाब मिलेगा और खूल मिलाके कोई भी नया और यूनिक आईडिया आपके दिमाग माएगा और उस आईडिय के उपर आप काम करेंगे पड़ोसियों से भी अपने संबंद समा आपको देगा आपको अपने उसमाल के छलब करकातार मेल देना साथ IS footage समय कुछ नशे करने का प्रयास करें पुराने धर को पुरानी टेक्नोलोजी को थोड़ा सा अपडेट रहें फीचारू के चलेंगे तो बढ़िया रहेगा कुझ मिला के देख के गार्यक दोस थोड़ा सवंव फ्रभाव इसके करन आपकी जीवत में थोड़ा सदाव कम रहे गा दोनों काफी बीजी रहने वाले हैं परिवार को आप अपना टाइम देंगे और उसी से आपको सहीङोग भी मिलेगा अचानक धन प्राप्ति के इस्तितियां भी मेरिश्ट राशी वर्नों के लिए बनी हुई है शेर मार्केट से आपको फाइदा हो सकता है तीन तरी को एक चीज़ और है तीन तरी को कि सेइद में सुधार हु रहा है जो आपको मिल सकती है तीन तारीख को चार तारीख का दिन शत्रवों पर विजय प्राप्त करने के लिए बढ़िया है जब चंद्रमा चलेंगे सूरे के नक्षत्र में तो अब उपाए की पात कर लें तीन तारीख को है पूरवा फालगुनी नक्षत्र जो कि शुकुर का है तो सूरे के नक्षतर में चंदमा चल रहा है इसलिए पिता का समान करें पिता को आदर दे साथी साथ सूरे के अधित तेर देश सुत्र का पार्ट करते हुए करने के बाद सूरे को जल चड़ाए आपको इससे भी फायत होएगा चार तीन तारीकों अवस्यतिती भी रहेगी इस क झाल रहेगा यह जो दिन चल रहे हैं थोड़ी से नकारत्मक रहेंगे आपके लिए क्योंकि चंद्रमा भी आमवस्या का हो रहा है स्वक्र के नक्षत्र में इसलिए इसलिए तीन तारीको अपने आपको सापसोत्र रहें बना सिंगार करके रहें इससे आपको विपरीज से संबान मिलेगा विपरी से दन की प्राप्ति और सायोग भी होगा साथ ही साथ इसी री सुक्त का पाठ करके दिन की सुरुवात करें दिन थोड़ा सा आपके लिए तीन तरीक का नकारत्म करें वानी पर सहीं रखना आपको बहुत ज़्यादा जरूरी है दिमाग में कि कई तर क्या होगा कि आपके खर्चे बड़े चड़े रहेंगे इस कारण से आपको खर्चों पर नेंतरन रखने की जरूरत है इस समय यह भी हो सकता है कि आपके वर्क प्लेस के ऊपर आपके कारियों की प्रश्चन्जा हो और सकारात्मक आपका दिन बिते प्रंतु इस समय आपको उनको सौल्व करें अपने मन के ओपर से आलस्य को हटाए और थोड़ा सा सीरियस बने वैपार के अंदर इससे आपको सही रहेगा और थोड़ा सा अपने वर्क प्लेस के ओपर आप सतर को भी रहें वेवाइक जीवन सुक में हैं कोई दिक्कत नहीं है आकस में खर्च आपका बना हुआ है जो उसके उपर निंद्रन रखना है घर में बहुत इक सुक्सुईदाओं के ओपर भी आपका खर्च होगा संतान की चिंता रहेगी संतान संबंदिकार्यों के चिंता से आपको दीरे तीन तरीक के आखिर में मुक्ति मिल जाएगी जो चार तरीक को पूर्ण रूप से सही रहेगा इसलिए आप संतान की वेट के चिंता को ने करें जो भी संतान के पेंटिंग का रहे है उसके और आप ध्यानते हैं विदेश संबंदितकार्यों में आपको प्रोग्रेस देख पिता तुल्य वक्तियों का अपमान्य करें पिता का इतना संबंदित्र का पाट करना सुर्य को जल चड़ाना साथ साथ एक चीज़ और कीजिए अवस्यतिति के दिन अवस्य ही इंगाय को कुछ न कुछ दीजिए इससे भी आपके कारियों के रुकावने दूर होईगी और जितने भी आप प्रॉब्लम सौर्विंग के और जा रहे हैं दूसरे लोगों का साथ लेके चलिए दूसरे लोगों क बूमिका के अंदर है उन लोगों को इस समय वाणी के मातिम सकारे उनके बनेंगे तो वीडियो आपको पसंदा रहा तो लाइक शियो सब्सक्राइब कीजिए हम बात करते हैं तीन तारी और चार सेप्टेंबर का दिन मिथुन राशी जमिना इन के लिए कैसा रहने वाला है आप लोगों के लिए चंदरमा का जो तीन तारी को गोचर हो रहा है वो आपके थड़ा उस से हो रहा है यानि कि आपके प्राकरम भाव से हो रहा है आपके मित्रों की मनली से और साथ ही साथ आपके छोटे वाईबेनों के घड़ से हो रहा है तो इस समय आपका तीन तारी क से आगात किया जाएगा यह मानने कि आपको धनानी या कोई नुकसान हो सकता है इस समय आपको अपने परौशिआं से वर्टाव सही रखना है तीन-तारी को क्योंकि वहां भी मद्वेत क ni कुछ आप नया सीखेंगे और कुछ नया सीखने के और आपका प्राकरम लगेगा तीनतारी को जो आपके लिए बहुती फाइदेबन रहेगा आपको अपने कारियों में इस समय लोगप्रियता भी मिलेगी आप समाज में लोगप्रिय वक्तियों की शेवनी में होएंगे साफी धार्मिक रहेंगे लोगों की मदद भी करेंगे बस यही है कि लोगों को जितने लोग चालाग बन रहे हैं उससे अधिक चालाग आपको बन के रहना क्योंकि आपके बोलेपन का लोगप्रिय फाइदा उठा सकते हैं इस्टूडेंट्स के लिए सफलता वाला दिन है लेने के सितिया निर्मेत हो रही है तो लौण भी आपको आशनी से मिल जाएगा जो आपके अंदर भी कोई नया प्रस्ताव आपको मिल सकता है और अधिकारिय आप से प्रसंद रहेंゲे बहुत से लोग जो लोग अभी तक सिंगल है उनका कोई नया प्रेम प्रसंद तीन त प्रभाव है निस व 你 st को में इसका लन और ना सहरु के तो यह आसे नाक्षेत्रों के अंदर चल रहा है चन्दर्मा दीन करने के लिए आपको शुकुर का पहला उपाय क्या है अपने आपको सेंट लगा के रखें अपने आपको साफ सुत्रा रखें अपने आपको प्रसनेचित रखें विप्रीत का संबान करें यह सबसे प्रैक्टिकल उपाया है जो की काम करता है इसको करें और अगर आपको धन क दल की लालसा है दल की कामना है कार तो तुश्री तरीका उपाया चार तरीक का दिन भी आपके लिए बढ़िया है जब चंद्रमा सूर्य के नक्षद्र में चलता है तो सरकार से रिलेटेट कारे जितने कारे उनको संपन्द करने के लिए दिन बढ़िकर और आपको जौब भी मिल सकती है और ये दिन आपको अपने माता के स्वास्थन में ही थोड़ी सी प्रब्लम हा सकती है अपने मात के स्वास्थज में ःफने रिछेटची उपर दी कर्चो या उसे संब्दित प्लानिंग बने यह बिल्वी कुछ संभव है ऑफिंट परसेंट संभव है कि आप घर के लिए लॉन लेने के और भी जा सकते हैं और घर का निर्मान के कारे भी आपके संपन हो सकते हैं इस दिन चार तारी को पिता का संबान करें क्यांकि पिता के सहीयों के बिना आपके भूमी भवन वाहन के कारेया दूरे ही रहेंगे और आपके चंद्रमा चल रहे हैं भूरी भूमी भवन वाहन के घर के अंडरी तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें उपाई यही है कि चार तारीक को सुर्य रादना करें तीन तारीकों विफ्रित का संबान करें दन्यवाद